हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार सदा रहें हमारे साथ। सब्सक्राइब करें tilak.
महाराज, महारानी के कक्ष में अंधेरा है।
कक्ष में अंधेरा है, पर क्यों? गांधारी, गांधारी, गांधारी!
ठहरिए महाराज, मैं दीप जला देता हूं।
नहीं संजय, अंधेरा ही रहने दो।
परंतु क्यों गांधारी?
महाराज, हमारे जीवन में तो पहले ही दीपक के उजाले का कोई अर्थ नहीं था, क्योंकि भाग्य ने आपकी दृष्टि छीन ली और मैंने अपनी आंखों पर पट्टी बांध रखी है। परंतु हमारे मन में जिस ज्योति से उजाला था, अब वो ज्योति भी बुझने लगी है।
भ्राताश्री, मैं उन विद्रोहियों को उसी तरह आपके चरणों में डाल दूंगा जिस तरह मैंने आपकी आज्ञा से आपके विद्रोह करने वाली द्रौपदी को आपके चरणों में डाल दिया था। आप केवल मुझे आज्ञा दीजिए और उन विद्रोहियों के नाम बताइए।
मैं बताता हूं विद्रोहियों के नाम।
अंगराज कर्ण, आपने तो युद्ध में भाग भी नहीं लिया, फिर आप ये कैसे जान सकते हैं?
बहुत आसान है दुशासन, बहुत आसान। जो कौरवों में रहकर भी कौरवों में नहीं है वो पांडवों का है। जो इधर भी है और उधर भी, और जो ना पूरा उधर है ना पूरा इधर। इन सब नामों के ऊपर सबसे पहले पितामह भीष्म का नाम है।
ये भीम तो मेरे पुत्रों के लिए यमदूत बन गया है। मेरे पुत्रों की लाशों के ढेर ऐसे लगाता है जैसे महामारी प्रलय मचा देती है। न जाने ये युद्ध कब समाप्त होगा।
महाराज,
हाँ?
आज के दिन युद्ध समाप्ति की घोषणा हुई है।
केवल आज के दिन का युद्ध समाप्त हुआ है, कल फिर युद्ध आरंभ होगा। आने वाला कल कौरवों के लिए जाने क्या लेकर आएगा। गांधारी अपने पुत्रों का दुख कैसे सह पाएगी? संजय, तुम मुझे गांधारी के कक्ष में ले चलो।
जो आज्ञा महाराज।
महाराज, महारानी के कक्ष में अंधेरा है।
कक्ष में अंधेरा है, पर क्यों? गांधारी, गांधारी, गांधारी!
ठहरिए महाराज, मैं दीप जला देता हूं।
नहीं संजय, अंधेरा ही रहने दो।
परंतु क्यों गांधारी?
महाराज, हमारे जीवन में तो पहले ही दीपक के उजाले का कोई अर्थ नहीं था, क्योंकि भाग्य ने आपकी दृष्टि छीन ली और मैंने अपनी आंखों पर पट्टी बांध रखी है। परंतु हमारे मन में जिस ज्योति से उजाला था, अब वो ज्योति भी बुझने लगी है।
गांधारी, ये कैसी बातें कर रही हो?
महाराज, आज से पहले हमारे जीवन में हमारे 100 पुत्रों के कारण उजाला ही उजाला था। जैसे पूनम की रात में चंद्रमा और सितारे शोभित होते हैं, परंतु इस महाभारत के संग्राम में जैसे जैसे हमारे एक एक पुत्र की मृत्यु का अशुभ समाचार मिलता जाता है, ऐसे लगता है सितारों भरे आसमान से एक एक तारा टूटता जा रहा है और पूनम के पूरे चांद को मृत्यु की अमावस का अंधेरा धीरे धीरे निगलता जा रहा है। महाराज, इस भयानक युद्ध का अंधेरा एक एक करके हमारे सारे पुत्रों को निगल जाएगा महाराज, और फिर हमारा सारा जीवन अमावस की रात की तरह न समाप्त होने वाली रात का अंधेरा बन जाएगा। महाराज, इस शापित रात का अंधेरा इस महल का दीपक भला कैसे कम कर सकेगा?
शुभ शुभ बोलो गांधारी, शुभ शुभ बोलो।
महाराज, शुभ शुभ बोलने से हमारे जीवन का ये कड़वा सच अमृत में तो नहीं बदल सकता ना, परंतु सच तो ये है कि गदाधारी भीम ने मेरे पुत्र आदित्य केतु, बावाशी, कुंडधार, सुनाभ, विशालाक्ष, महोदर और पंडितक को, जिन्हें मैंने अपना दूध पिला पिलाकर बड़े चाव से पाला था, उनका खून किस निर्दयता से बहा दिया है महाराज। आप नहीं जानते महाराज, मेरे एक एक पुत्र की मृत्यु पर मेरी छाती में एक एक छेद बन रहा है महाराज। मेरी छाती अब छलनी हो गई है महाराज। पता नहीं मेरी हरी भरी गोद को किसने संतान की नजर लग गई है महाराज, किसने संतान की नजर लग गई है।
गांधारी, गांधारी, धीरज रखो गांधारी। हमारे पुत्रों को तो वीर गति प्राप्त हुई है, इसलिए उनके लिए इतना शोक करना उचित नहीं है। और फिर हमारे पुत्रों की मृत्यु का बदला लेने के लिए दुर्योधन, दुशासन जैसे मेरे वीर पुत्र अभी जीवित हैं। युवराज दुर्योधन अवश्य पांडवों को इसका दंड देगा, दंड देगा।
ये युद्ध हम नहीं जीत सकेंगे, नहीं जीत सकेंगे हम ये युद्ध। जिस तरह आज मेरे 7 भाइयों की हत्या हुई, उसी तरह हम सब एक एक करके मारे जाएंगे।
ये तुम क्या कह रहे हो भाजी?
सत्य कह रहा हूं मामाश्री, सत्य। जिस सेना का नायक ही शत्रु के साथ हो, वो सेना तो जीता हुआ युद्ध भी हार जाती है।
हाँ,
हम भी ये युद्ध हार जाएंगे और अपने प्राण खो बैठेंगे मामाश्री।
भ्राताश्री, आप उन विद्रोहियों के नाम बताइए जो हमारी सेना में घुसकर शत्रुओं का साथ दे रहे हैं, जिनके कारण हमारे भाइयों का वध हो गया। भ्राताश्री, मैं उन विद्रोहियों को उसी तरह आपके चरणों में डाल दूंगा जिस तरह मैंने आपकी आज्ञा से आपके विद्रोह करने वाली द्रौपदी को आपके चरणों में डाल दिया था। आप केवल मुझे आज्ञा दीजिए और उन विद्रोहियों के नाम बताइए।
मैं बताता हूं विद्रोहियों के नाम।
अंगराज कर्ण, आपने तो युद्ध में भाग भी नहीं लिया, फिर आप ये कैसे जान सकते हैं?
बहुत आसान है दुशासन, बहुत आसान। जो कौरवों में रहकर भी कौरवों में नहीं है वो पांडवों का है। जो इधर भी है और उधर भी।
और जो न पूरा उधर है न पूरा इधर। इन सब नामों के ऊपर सबसे पहले पितामह भीष्म का नाम है।
हाँ,
जिन्हें पांडव प्रेम ने अपने चंगुल में जकड़ रखा है। कौरव सेनापति के बाद यह रोग आचार्य द्रोण को भी लग गया है। आचार्य द्रोण को तो पांडवों में अपने प्रिय शिष्य दिखाई देते हैं। इनके बाद गुरु कृपाचार्य, जो अब तक पांडवों पर अपनी गुरु कृपा बनाए हुए हैं।
भ्राताश्री, जब पितामह भीष्म सेनापति होकर पांडवों का वध नहीं कर रहे हैं तो दूसरा कोई क्या कर सकता है?
हाँ, कौरवों की विजय के रास्ते में पितामह हिमालय की भांति खड़े हैं। अरे कोई करे भी तो क्या करे। हाँ
बताओ कर्ण, हम क्या करें? विजय पथ पर आगे कैसे बढ़े?
सीधा सा उपाय है, जो पत्थर रास्ते को रोके उसे रास्ते से हटा दो।
हाँ, ठीक कह रहे हैं अंगराज कर्ण भांजे, ठीक कह रहे हैं। जब तक शत्रु का पक्षपाती कौरव सेना का सेनापति बना रहेगा, हम ये युद्ध नहीं जीत सकेंगे। हमारा सेनापति तो उस योद्धा को होना चाहिए जो पांडवों से प्रेम नहीं घृणा करता हो, घृणा। याद रखो, शत्रु का कट्टर दुश्मन ही सच्चा मित्र होता है। हाँ
हाँ मामाश्री, हाँ, आपके संकेत में छुपी आपकी मनोकामना को मैं भली भांति जानता हूं, क्योंकि मेरी भी यही कामना है। मित्र कर्ण, क्या तुम
पूछने की आवश्यकता ही नहीं मित्र, मैं स्वयं प्रतीक्षा कर रहा था तुमसे अपनी मित्रता और पांडवों से अपनी शत्रुता दोनों को निभाने को मैं तैयार हूं, किंतु पितामह भीष्म के सेनापति होते हुए मैं युद्ध ना करने की प्रतिज्ञा नहीं तोड़ सकता।
तुम्हें प्रतिज्ञा तोड़ने की आवश्यकता नहीं है, नहीं है। मैं पितामह से सेनापति का पद वापस लेने जा रहा हूं। पितामह के आदर में अब यदि हम चुप रहें तो एक एक करके मेरे सारे भाई मारे जाएंगे, मेरे सारे भाई मारे जाएंगे। पितामह!
पितामह।
दुर्योधन, आज तक युद्ध भूमि पर किसी शस्त्र के प्रहार ने मेरे मन पर इतना गहरा घाव नहीं लगाया जितना तुम्हारी आज की बातों ने लगाया है। तुम मुझ पर शंका करते हो कि मैं पक्षपात कर रहा हूं, कौरवों की सेना में रहकर पांडवों का साथ दे रहा हूं।
इसमें झूठ क्या है पितामह? युद्ध भूमि पर पांडवों के प्रति आपका प्रेम ही हमारी विजय के आड़े आ रहा है।
हां हां, मेरा अपराध मेरा पांडव प्रेम है और इसी प्रेम को मैंने अपनी प्रतिज्ञा बना लिया है कि मैं पांडवों का वध नहीं करूंगा,
चाहे कौरव मारे जाते रहे। हां पितामह, यदि आप पांडवों को मारना नहीं चाहते तो छोड़ दीजिए सेनापति का पद।
दुर्योधन,
इसमें इतना क्रोध करने की क्या आवश्यकता है पितामह? युद्ध लाड़ प्यार करने के लिए नहीं किया जाता।
तुम अपने पितामह का अपमान कर रहे हो, अपने पितामह का अपमान।
अपमान तो आप कर रहे हैं पितामह। युद्ध भूमि का अपमान, शस्त्रों का अपमान और सबसे बढ़कर हम कौरवों की शूरवीरता का अपमान, जिन्हें आपके पांडव प्रेम ने पराजय की कगार पर लाकर खड़ा कर दिया है। और मैं ये कदापि सहन नहीं कर सकता कि पांडव कौरवों पर राज करें। मुझे किसी भी परिस्थिति में पांडवों के सरों को अपने आगे झुकाना है।
पांडवों के सर अपने ज्येष्ठों के आदर में या फिर अपने आदर्शों के आगे झुकते हैं, और वो भी केवल अपनी इच्छा से, कोई और उन्हें नहीं झुका सकता।
झुक सकता है, परंतु आप स्वयं ना तो पांडवों के सरों को झुकाना चाहते हैं और ना ही किसी को झुकाने का अवसर देना चाहते हैं। इसीलिए आप कौरवों के सेनापति का पद त्यागना नहीं चाहते। छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए सेनापति का पद और फिर देखिए कैसे घमंड से अकड़े हुए सरों को अंगराज कर्ण झुकने के लिए विवश कर देगा।
वो कायर झुकाएगा उन पांडव वीरों को जो अर्जुन के हाथों बार बार अपने शस्त्रों का अपमान करा चुका है। भूल गए जब महाराज विराट का गोधन चुराने के प्रयास में वो अर्जुन से 3 बार परास्त हुआ था। क्या तुम कर्ण का वो इतिहास भी भूला बैठे हो जब चित्रसेन ने तुम्हें बंदी बना लिया था? तब तुम्हारा यही मित्र कर्ण परास्त होकर युद्ध भूमि से भाग गया था। दुर्योधन, तुम स्वयं मित्र के प्रेम में अंधे हो रहे हो और मुझ पर आरोप लगा रहे हो पांडवों के प्रेम में अंधा होने का।
परंतु
परंतु क्या, मेरे जीते जी कर्ण कौरव सेना का सेनापति नहीं बन सकता।
मैं एक कायर के हाथों में हस्तिनापुर की सुरक्षा नहीं दे सकता।